तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपके अपने YouTube channel Study With Vishal में। तो फ्रेंड्स, आज हम जो है हिमाचल पुलिस 2021 एग्जाम के लिए जो है जीके के जो है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे। आज हम जो है इंडियन जीके से जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे जो कि आपके एग्जाम में जो है पूछे जा सकते हैं। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। अगर आप जो है पहली बार चैनल पर आए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको जो है ऐसी ही इंपॉर्टेंट वीडियोस जो है लगातार मिलती रहें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। और हाँ, एक और इम्पॉर्टेंट बात, आपको जो है इन क्वेश्चंस का जो है पीडीएफ भी आपको जो है प्रोवाइड किया जाएगा और जी आपको जो है टेलीग्राम के चैनल पर जो है दिया जाएगा। तो आप जो है टेलीग्राम लिंक, अ, से जो है ज्वाइन करके वहाँ से इस पीडीएफ को जो है डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स, पहले आप, आप जो है इस वीडियो को जो है एंड, अ, कंटिन्यू जो है एंड तक जरूर देखें। जो भी क्वेश्चंस करवाए जाते हैं उनको जो है जरूर याद रखें, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है प्रीवियस ईयर एग्जाम में जो है पूछे गए हैं और आपके आगे जो एग्जाम हो गए उनमें भी जो है क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो फ्रेंड्स, आपको जो अपने मार्क्स कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करने हैं कि आपके जो है कितने क्वेश्चन सही हुए हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन हमारा जो है शुरू हो चुका है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन हमारे पास है, सांची का स्तूप, अ, किसके शासनकाल को जो है निर्धारित करता है, ठीक है। तो कुषाण, मौर्य, सातवाहन या गुप्त, ठीक है। आपके पास चार ऑप्शन है, आपको जो है आंसर बताना है, इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है ये आज हमने जो है इस वीडियो में लिए हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। चार ऑप्शन आपके पास हैं, तो बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स, इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी। अगर आपने ऑप्शन नंबर बी सोचा तो बिल्कुल सही है, ठीक है। अगर आपने ये इसका आंसर लगाया है तो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू हमारे पास है, तो मौर्य वंश, मौर्य वंश का जो है अंतिम शासक जो था कौन था? वराह मिहिर, आर्यभट्ट, चाणक्य या नागार्जुन, ठीक है। बताएं, आपको जो है इसका, इसका जो है आंसर बताना है क्या होगा, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार जो है एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछा गया है, ठीक है। तो इसका सही आंसर आपको बताना है, इसका सही आंसर है वो है चाणक्य, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो फ्रेंड्स सॉरी, यहाँ पे जो है इसका आंसर जो है चाणक्य नहीं है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है बृहद्रथ, ठीक है। याद रखेंगे आप, बृहद्रथ जो है जो मौर्य वंश का अंतिम शासक था वो था बृहद्रथ, ठीक है। अगर किसी को सही आंसर पता होगा तो उसने जो है चाणक्य का जो ऑप्शन है वो सही नहीं चुना होगा, ठीक है। इनमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारे पास है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। तो लिंगराज मंदिर जो है कहाँ है? दिल्ली में है, भुवनेश्वर में है, मध्य प्रदेश में है, गुजरात में है, ठीक है। चार ऑप्शन आपके पास है, आपको जो है इनका आंसर बताना है, ठीक है। और अपने मार्क्स कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करने हैं कि आपके जो है कितने मार्क्स बन रहे हैं, ठीक है। तो इसका सही जो आंसर है वो है भुवनेश्वर। तो लिंगराज जो मंदिर है वो भुवनेश्वर में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर हमारे पास है, तो किस वर्ष जो है घोर विपदा व्यवस्था अधिनियम जो है लागू हुआ था? बताएं, आपके पास चार ऑप्शन है, 2000 में, 2001 में, 2006 में या 2005 में, ठीक है।
तो बताएँ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? तो इसका, इस क्वेश्चन का आंसर जो है 2005 होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। बहुत बार ये क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, आपदा प्रबंधन नियंत्रण कक्ष का जो है दूरभाष नंबर क्या है? ठीक है, बताना है आपको, ये भी आपको जो है क्वेश्चन याद रखना है, ये भी एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। तो बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? एक हज़ार निन्यानवे, एक हज़ार सतहत्तर या छब्बीस सौ चौंसठ या एक हज़ार नौ, ठीक है। आपके पास चार ऑप्शन है, बताना है आपको जो है कि इसका आंसर क्या होगा। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, एक हज़ार सतहत्तर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारे पास है, उस केंद्र शासित प्रदेश का नाम बताइए जहां जो है फ्रेंच बोली जाती है, फ्रेंच भाषा बोली जाती है, कौन सा वो केंद्र शासित प्रदेश है, यूनियन टेरिटरी? तो दमन और दीव, पांडिचेरी, लक्षद्वीप, दादरा और नगर हवेली, ठीक है। तो आपके पास चार ऑप्शन है, बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो इसका जो सही आंसर जो हमारे पास है वो है पांडिचेरी, ठीक है, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन हमारे पास है, पंचमढ़ी जो भारत के किस राज्य में है? ठीक है, आपको बताना है पंचमढ़ी जो जगह का नाम है, ठीक है, वो कहाँ पर है? तो केरल में है, मध्य प्रदेश में, हरियाणा में या बिहार में, ठीक है। चार ऑप्शन आपके पास है। तो इसका जो सही आंसर है वो है Madhya Pradesh, option number B बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, सिंधु घाटी सभ्यता की खोज जो है किस वर्ष हुई थी? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन जो है पूछा गया है, ठीक है। फ्रेंड्स, अपने फ्रेंड्स को जो है वीडियो जरूर शेयर करें और वीडियो को लाइक करें, जिस जो भी अभी तक जो है लाइक नहीं करा है, और शेयर जो है वीडियो को जरूर करना देखने के बाद, ठीक है। तो इसका आपको जो है आंसर लगाना है, ऑप्शन नंबर ए है 1921 से 1922 तक, 1910 से 1911 तक, 1980 से उन्नीस सौ बानवे तक, अठारह सौ सैंतालीस से अठारह सौ इक्यावन तक, ठीक है। तो आपका जो है इसका आंसर बताना है क्या होगा। तो इसका सही आंसर ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, 1921 से 1922 में जो है इसकी खोज हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पंचम वेद जो है किस ग्रह, अ, किस ग्रंथ को कहा जाता है? ठीक है, ग्रह नहीं होगा यहाँ पे, ग्रंथ होगा, ठीक है। तो आपको जो है याद रखना है, ग्रंथ को कहा जाता है। तो आपके पास चार ऑप्शन हैं, ब्रह्मसूत्र, रामायण, महाभारत, भरतमुनि कृत्य, नाट्यशास्त्र। तो इसका सही आंसर है महाभारत, ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। गौतम बुद्ध का जो है जन्म स्थान जो कि लुम्बिनी, लुम्बिनी है, वो कहाँ पर अवस्थित है? ठीक है, ये आपको बताना है। बिहार में है, नेपाल में है, सिक्किम में है या पाकिस्तान में है? ठीक है, चार ऑप्शन जो है आपके पास यहाँ पे दिए हुए हैं, ठीक है। इसका आपको जो है आंसर बताना है क्या होगा। तो इसका जो सही आंसर हमारे पास है वो है नेपाल। तो नेपाल, ठीक है, जो लुम्बिनी स्थान है जहाँ पे गौतम बुद्ध का जो है जन्म हुआ था वो कहाँ पर है? नेपाल में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है हमारे पास, ऋग्वेद में जो है कितने श्लोक हैं? एक हज़ार, एक हज़ार उनतीस, एक हज़ार अट्ठाईस या तेरह सौ, ठीक है। बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। आपके पास चार ऑप्शन है, आप जो है अपना आंसर लगा सकते हैं क्या जो है इसका आंसर होगा, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, एक हज़ार अट्ठाईस जो है ऋग्वेद में श्लोक हैं, ठीक है। फ्रेंड्स आपको जो है वेदों से जो है हर बार क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, याद रखेंगे आप इन, तो यहाँ से जो आपको क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, तो इस सेक्शन को जो आपको जो है जरूर अपनी इसमें जो है अपनी पकड़ जो है बना लेनी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, मानव जीवन का जो है चार आश्रमों में जो है विभाजन किस ग्रंथ में वर्णित है? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सत, शतपथ ब्राह्मण या मनुस्मृति या श्रीमद् भागवत गीता या नन ऑफ the above, ठीक है। चार ऑप्शन आपको जो है दिए हुए हैं, तो आपको जो है इनका आंसर बताना है क्या इसका आंसर होगा। तो इसका सही जो आंसर हमारे पास रहने वाला है वो है शतपथ ब्राह्मण, ठीक है। ये जो है बिल्कुल सही है। ये जो ग्रंथ है तो वो बताता है कि मानव जीवन का जो है चार आश्रमों में जो है विभाजन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन हमारे पास है, रामायण के जो है अनुसार जो है किसने मेघनाथ को जो है, जो मेघनाथ थे उनको जो है इंद्रजीत का नाम जो है दिया है? शिव भगवान ने दिया या विष्णु ने या ब्रह्मा ने या इंद्र ने, ठीक है। चार ऑप्शन आपके पास है, तो इसका सही जो आंसर है वो है ब्रह्मा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। तो राशन कार्ड प्रणाली जो है किस सुल्तान ने जो है चलाई थी? अलाउद्दीन खिलजी, शेरशाह सूरी या अकबर या बाबर, ठीक है। चार ऑप्शन आपको जो है यहाँ पे दिए हुए हैं, तो इनके जो आपको आंसर बताने हैं क्या होगा, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हमारे पास यहाँ पे रहने वाला है वो है अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन हमारा हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, गांधी जी को जो है वह महिला कहाँ मिली जिन्हें, जिसने जो है उन्हें असत्य से जो है मुक्ति दिलाई थी, ठीक है। तो कहाँ मिली थी? वेंटनर में, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी याद रखेंगे। ब्राइटन में, रिचमंड में या मानचेस्टर में, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इसका जो सही आंसर है वो है ब्राइटन, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन जो कि आज का हमारा जो है लास्ट क्वेश्चन है। तो महात्मा गांधी को जो है राष्ट्रपति के नाम से संबोधित करने वाले सर्वप्रथम नेता जो थे कौन थे? जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल, सुभाष चंद्र बोस या सी राजा गोपालचारी, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है सुभाष चंद्र बोस, ठीक है। तो ये आज के हमारे सिक्सटीन क्वेश्चन हो चुके हैं। तो अभी जो है आपने जो है अगर प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी हैं तो उनको जाकर आप जो है ज़रूर देख सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है आपको करवाए हैं, तो प्लेलिस्ट में जाकर आप जो है वहाँ से देख सकते हैं। और टेलीग्राम के चैनल पर जो है जरूर जो है वहाँ पे ज्वाइन करें ताकि आपको जो है इन क्वेश्चंस के जो है पीडीएफ जो है लगातार मिलते रहें, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जो है आप वीडियोस को जो है प्रीवियस वीडियोस को जो है ज़रूर वॉच करें एक बार, ठीक है। और वहाँ पे सभी वीडियोस में जो है मैंने सिक्सटीन सिक्सटीन क्वेश्चंस के जो है प्रैक्टिस सेट बना रखे हैं, अपने मार्क्स भी आप वहाँ पे जो है कमेंट कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। धन्यवाद।